तो भारत सरकार के उपक्रम भारतीय खाद्य निगम द्वारा आम जनता और किसानों को लाभ पहुंचाने के लिए नई पहल की जा रही है। अब सरकार भी खुले बाजार में गेहूं और चावल के अचानक बढ़ते दामों को नियंत्रित करने के लिए ई ऑक्शन के माध्यम से गेहूं और चावल को बेचेगी। वाराणसी मंडल के प्रबंधक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि सरकार खुले बाजार में इक्कीस सौ पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल के हिसाब से गेहूं और इकतीस रुपए प्रति क्विंटल से चावल बेचेगी। उन्होंने बताया कि कालाबाजारी और मुनाफा खोरों पर लगाम लगाने के लिए सरकार यह कदम उठा रही है। दस टन से लेकर सौ टन तक व्यापारी सरकार से गेहूं और चावल खरीद सकेंगे।
और में है, ये ऑल इंडिया स्कीम है ये, इस पे बहुत जल्दी इस पे आपको दिखेगा इस पर
अच्छा, यूपी की कुछ योजनाओं को जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है कि हर जगह लागू किया जाए, कौन सी योजना है?
वो है कि जो आपके यहाँ पर जो धान और गेहूं का प्रोक्योरमेंट होता है वो उसका एक पोर्टल है, ई प्रोक्योरमेंट पोर्टल। उसमें क्या है कि जैसे किसानों ने अपना धान या गेहूं बेचा तो वो ई पॉप मशीन एक होता है यहाँ पे जो कि हर सेंटर पे होगा। किसान की बायोमेट्रिक लगेगी और तभी किसान का परचेज उस सिस्टम पे आएगा। तो ये जो स्कीम है इसमें जो जैसे कोई दूसरा व्यक्ति जिसका वो प्रॉपर्टी, जिसका वो खेत नहीं है, वो व्यक्ति कभी भी अपना गेहूं या धान नहीं बेच सकता है। तो एक, एक इसमें जेन्युइननेस ऑफ परचेज, जो एक्चुअल किसान है वही परचेज कर रहे हैं, वो वही किसान आ रहे हैं और अपने गेहूं धान बेच रहे हैं। ये एक सबसे पहले असर्ट।